अस्सलाम वालेकुम। Today we discuss about pressure. आज हम pressure के बारे में पढ़ेंगे। Pressure depend on force and area. जो pressure है वो डिपेंड करता है फोर्स और एरिया पे। Pressure describe how a force is spread over an area. तो सबसे pressure में हम पढ़ेंगे कि फोर्स जो है एरिया के मुताबिक किस तरह लगाया जाता है। And it is a measure of how much force is acting on certain area. और एक मखसूस एरिया पे कितना फोर्स लगा सकते हैं हम, उसको हम pressure बोलते हैं। Now pressure की डेफिनेशन होती है, pressure is the force acting per unit area, यानी कि किसी एरिया के मुताबिक फोर्स लगाया जाए उसको हम बोलते हैं pressure. सो pressure का फार्मूला होता है pressure equals to force upon area. So unit of pressure is pascal. जो पास्कल का यूनिट होता है वो, जो pressure का यूनिट होता है वो पास्कल होता है। If the area is smaller the pressure is more on the surface for the same force. अगर आपका कोई एरिया छोटा है तो उस पर आपका pressure बहुत ज़्यादा लगता है। इसके लिए आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास पानी वाले पाइप हैं, एक पानी का जो पाइप है उसका एरिया बहुत ज़्यादा है और जो दूसरा पाइप है उसका एरिया कम है। तो आप नोट करेंगे जिसका एरिया कम होगा उसका पानी का pressure बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि एरिया कम करने से pressure इंक्रीज़ होता है और एरिया को बढ़ाने से pressure डिक्रीज़ होता है। अब हम pressure को इंक्रीज़ कर सकते हैं एरिया को रिड्यूस करके। A sharp knife has a very small surface area on in cutting edge so that high pressure can be exerted to cut the onion. तो जो नाइफ होती है उसका जो एरिया होता है वो बहुत छोटा पतला बनाया जाता है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा pressure लगा के हम किसी भी चीज़ को कट कर सकें। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल नाइफ़ का एरिया ज़्यादा होगा तो ऑनियन को हम कट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एरिया ज़्यादा होने से pressure कम हो जाता है। इसी तरह बहुत सारे एग्जाम्पल pressure के पाए जाते हैं। जिस तरह जब हम आइस पे स्केट करते हैं तो उसके लिए स्केटिंग वाले शूज़ पहनते हैं, उसका भी जो एरिया होता है वो बहुत बारीक रखा जाता है ताकि जब हम pressure लगाएं तो वो बर्फ़ को थोड़ा सा मेल्ट करके अपनी जगह बना ले और उस जगह पे वो स्केट पर कर पाए स्मूथली। तो एरिया कम करने से pressure को इंक्रीज़ कर देते हैं हम।
अब when a force is applied to the head of nail the pressure will divide a sharp edge into the piece of wooden easily. तो जब आप किसी कील के हेड पे फोर्स लगाते हैं तो वो उसका जो आगे वाला हिस्सा बारीक एरिया छोटा होने की वजह से वो इजीली आपका दीवार के अंदर चला जाता है। The pressure under the stud is high enough for them to sink in the ground which give extra grip. तो जूतों के नीचे आपने देखा है कि काफ़ी हम से छोटे छोटे कील्स लगाते हैं, छोटा छोटा एरिया रखते हैं। ज़्यादातर जो लोग फुटबॉल वगैरह खेलते हैं, आपने उनके शूज़ के नीचे देखा होगा छोटा छोटा एरिया लगा होता है, ताकि उस पर हम ज़्यादा से ज़्यादा pressure को लगा सकें, ताकि हम एक्स्ट्रा ग्रिप जान सकें। Skates have a large area, reduce the pressure on the snow so that they do not sink into far. जो स्कीस करते हैं उनका जो प्लेट होती है जिस पे वो सिंक सिंक कर रहे होते हैं, स्किस कर रहे होते हैं, उसका एरिया बड़ा रखा जाता है ताकि उस पर कम से कम pressure लगा सकें, ताकि उसको ईजीली हम बर्फ़ के ऊपर स्किस करवा करवा सकें। A tractor moving on soft ground has wide tire to reduce the pressure. जो आपने ट्रैक्टर देखे हैं, ट्रैक्टर के जो पीछे वाले व्हील्स होते हैं उनका एरिया बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि ये वाला जो ट्रैक्टर है इसको सॉफ्ट ग्राउंड पे चलाया जाता है, ताकि जितना ज़्यादा हमारा एरिया ज़्यादा होगा pressure कम लगेगा और आपका ट्रैक्टर स्मूथली ग्राउंड पे वर्क कर पाएगा, चल पाएगा। अब हम बात करते हैं Atmospheric Pressure की। Atmospheric pressure is the pressure of air around us. आपको पता है कि हमारे अर्थ के चारों तरफ एयर की लेयर है, उसी लेयर की वजह से उस एयर का हमें pressure फील होता है। उस pressure को हम Atmospheric Pressure बोलते हैं। जब बहुत तेज़ हवाएं चलती हैं तो आपको एयर का बहुत ज़्यादा pressure में फील होता है। Atmospheric pressure is due to the weight of air. तो एयर का जितना ज़्यादा वेट होगा उतना ही आपको pressure फील होगा। The atmosphere is a layer of air involving the earth. It extends up to 100 kilometer above the surface and has a total mass of 4.5 multiply 10 power 18 kg. जो हमारी एटमॉस्फेयर है वो एयर के लेयर से भरी हुई है, यानी कि हमारे अर्थ के चारों तरफ लेयर है, एयर की लेयर है, और ये एयर जो है ये अर्थ से थाउजेंड किलोमीटर ऊपर तक रहती है।
The pressure inside our bodies is almost the same as the external pressure, so balance it. जो हमारी बॉडी के अंदर का pressure है वो और बाहर जो इस टाइम एयर का pressure है वो दोनों आपस में टाइम एयर का pressure है वो दोनों आपस में बैलेंस हैं, इसलिए हमें यहाँ पे इस टाइम इतना pressure फील नहीं होता। At high altitude where the pressure is lower breathing is difficult. जब हम किसी पहाड़ पे ऊंचाई की तरफ चलते जाते हैं तो pressure कम होने लग जाता है एयर का, और हमारे अंदर का pressure इंक्रीज़ होने लग जाता है, जिसकी वजह से हमें सांस लेने में मसला होता है। Nose bleeding occur as result from the pressure between the body and the external pressure. तो उसकी वजह से हमारे नाक में से खून आने लग जाता है क्योंकि हमारी बॉडी और बाहर के pressure में डिफरेंस आ जाता है। अगर हमारी बॉडी और बाहर का जो एयर का pressure है दोनों सेम रहेंगे तो हमारे हमें सांस लेने में कोई मसला नहीं होगा, हम इजीली सांस ले पाएंगे। पर जैसे ही हमारी बॉडी का pressure और बाहर वाले pressure में डिफरेंस आएगा तो हमें वहाँ पे सांस लेने में डिफ़िकल्टी होने लग जाएगी। सो, आपका सिंपल सा होमवर्क ये है कि आपको what is pressure लिखना है, what is the formula of pressure and what is the atmospheric pressure.